नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल दोस्तों आज हम बात करेंगे गुड़ खाने के फाइदों के बारे में गुड़ खाने से कई फाइदे होती हैं लेकिन अधुनिक खान पान में इसके लिए ज़्यादा जगा नहीं है हाला कि गाउं में आज भी घर-गर में गुड़ खाया जाता है वहाँ चाय में भी गुड़ डालना बेहतर मानते हैं अधुनिकता की दोड़ में शेहरों ने गुड़ से धिक चीनी को अपना लिया है वे इससे लाव नहीं हानिया भी जेल रही है जहां चीनी हमें हर प्रकार की नुकसान पहुंचाती है वही गुड़ हमारे लिए हर प्रकार से फायदा करता है गुड़ जितना पुराना होगा उत्रहीं जाला फायदे मन हैं आईरुवेद के अनुसार गुड़ खून की कमी होने से बचाता है यह किसी अंटीबायोटिक की तरह काम करता है आज हम आ आगे बेल आइकोन का जरूरत पादेना ताकि नए वीडियो की नौटिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा तो चलिए दोस्ते शुरू करते हैं गुड़ पेड़ से संबंदित कई समस्याओं का राम बान इला जाए अगर आपको गया से आईसीटी की शिकायत है तो से भूख भी खुलती है आईरुवेद के नुसार रोजाना खाली पेर गुड़ खाकर एक गिलास गरम पानी पीने से पेट में गैस एसीटी पेट दर्द और कप्ज की समस्याद दूर हो जाती है सोंट और गुड़ का अच्छा तालवेल है और गैस की समस्याद चुटकार साहते हैं गुड़ का सेवन खासी और द्वा में किया जाता है यह सरथी को दूर भगाता है पिशाब की रुकावटों को गुड़ दूर करता है हिच्की में आराम पहुंचाता है और चुकाम को भी दूर करता है कए कर लोह को समस्या रहती है कि रोज सुबह उटते ही उनक खराब खान-पान की वज़े से खून में गंदगी हो जाती है जिससे श्रीर को कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है ऐसे में आपको रुजाना सुभे एक टुपड़ा गुड़ खाने के बाद गरम पानी पीना चाहिए इससे आप खून काफी हज तक साफ हो जाएगा कि प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर गुड़ खाने की सिला देती है एनीमिया की म्रीज के लिए भी गुड़ अम्रित के समाना है दिन में एक बार शकर के साथ या शकर के स्थान पर गुड़ की चाहिए इससे श्रीर में गर्मी बनी रहेगी यदि सर्दी लगातर बनी हुई है तो गुड़ अद्रग और तुलसी के पत्तों काड़ा बनागर पी कर सो जाएं सुबह ही आपको रात मैसूस हो जाएगी यह गले और फ्यफरों के इंफ्रक्शन से बचाता है और साथ ही जिन लोगों में नाक की अलर्जी होती है उनके गुड़ किसी दवा से कम न देंदा रोजाना के और गर्ण पानी के शेवन करने से ब्रोग काई जैसे रोगों से बचा जा सकता है और अगर आप has their के मौरीज है तो आपके लिए ग्तीन вас be it तो आपके लिए गुड़ का प्रयोग हमेशा चीननी के मतावले ज्यादा सुरक्षित है गुड़ के सेमन जुकाम और कफ में ज्यादा आराम दिलाता है जुकाम के दुरान अगर आप कच्छा गुड़ नहीं खाना चाहते हैं तो चाय या लड़ू में इसका इस्तिमल कर सकत हैं अगर आपको सुखे खांसी या गले में खराश जैसी समस्य हैं तो यह आपको काफी अराम दिलाएगा इसकी वज़ा यह है कि गुड़ नसव को फिला देता है जिससे रक्त संचार बढ़ता है और सांस की नली को अराम मिलता है यदि किसी को कफ की श्कायत है खांसी से हो तो दमा की तकलीफ हो तो उसे डेड़ तोला गुड़ और डेड़ तोला सरसों का तर्म लागर खाने को दें इससे सांस सरलो जाएगी इस उपचार को उस दिन लगातार करते रहें रुजाना गरम दूद और गुड़ का सेवन करने से श्रीर डेटोक्स होता है जिससे आ जाता है और इसे शोगर का स्तर भी नहीं बढ़ता है गुड़ आपकी हडियों के लिए अच्छा है गुड़ काने सी हडिया मजबूत होती है गुड़ में कैल्शियम भी होता है और इसके साथ ही फास फॉर्स भी गुड़ में भरपूर होता है यह दोनों ही चीज़ें अध्रक को साथ खाने से जोड़ों और घुटनों के दर्द में अराम मिलता है आईर्वेद के अनुसाब गुड़ वात नाशक होता है इसलिए हडियों से जुड़ी समस्याओं में गुड़ और चना खाने की सलाथ दी जाती है गुड़ का सेवन आखों के लिए बहुत फा जाती है तरह शिरी को नहीं लगने देते यदि कोई भी क्रीमी नाशक के दवा खाने से कुछ घंटे पहले गुड़ खा ली जाए तो बड़ा फाइदा होगा क्रीमी आथों को छोड़कर गुड़ खाने में लग जाएंगे ओपर से जब दवा जाएगी तो अतुरंत मरकर शोच के साथ बाहर निकल जाएंगे और पेट साव हो जाएगे दोस्तों गुड़ का सेवन करते समय कुछ सावधानिया भी जरूर है जैसे ज़्यादा गुड़ खान से वजन बढ़ जाता है 100 ग्रम गुड़ में 380 कैलोरी होती है इसलिए उतना ही सेवन करें जितना आप 50 जा सके गुड़ खान से जाहिर तोर पर श्रीर में ब्लड शोगर की मात्रा बढ़ती है इसलिए डियापेटिज की इमरेज साव धान रहें कई लोगों को गुड़ के करन पेट में गर्मी हो जाती है और दस्त लग जाते हैं तो ऐसे लोग भी संभल कर इसका सेवन करें तो जाते हैं एो झाते हैं